हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग। लीजिए एक बार फिर से हम लेकर के हाजिर हैं youth pathshala के इस प्लेटफॉर्म पर। chemistry में हमारा टॉपिक चल रहा है अम्ल, क्षार और लवण, acid base और salt, acid base salt, अम्ल क्षार लवण के इस टॉपिक में हम चर्चा करने वाले हैं क्षार और लवण के बारे में। जैसा कि आपने पिछली क्लास में पढ़ा कि जो अम्ल होते हैं वो अम्ल क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं, जो H plus ion देते हैं, जो आपका प्रोटॉन देने की क्षमता रखते हैं, और अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। साथ ही साथ अम्ल जो होते हैं उनका पीएच मान जीरो से लेकर के सात के बीच में होता है, अर्थात सात से क्या होता है, कम कम होता है। तो उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम अम्ल के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं भाई? अम्ल कहते हैं। क्या कहोगे आप उन्हें? अम्ल कहोगे। क्या कहोगे भाई? अम्ल। तो ये था हमारा अम्ल। फिर कुछ ऐसे अम्ल थे जो हमारे दैनिक जीवन में काम में आते हैं, उनके बारे में हमने पढ़ा कि इसमें कौन सा अम्ल पाया जाएगा, इसमें कौन सा अम्ल पाया जाएगा। अब हम चर्चा करने वाले हैं क्षार के बारे में। किसके बारे में? क्षार। क्षार को भस्म या एल्कलाइन के नाम से भी जाना जाता है। क्षार को भस्म या एल्कलाइन के नाम से भी जाना जाता है। तो अम्ल के बाद में ये पीएच स्केल के आधार पे हमने पीएच वैल्यू के आधार पर अम्ल, क्षार और उदासीन विलयन का निर्धारण किया है ना। तो चलिए पीएच स्केल के बारे में वैसे हम आगे पढ़ने वाले हैं इसके बाद में, सबसे लास्ट में अम्ल, क्षार और लवण। अम्ल, क्षार और लवण की अगर हम बात करें कि अम्ल, क्षार, लवण क्या होते हैं, तो आपका जवाब क्या होगा? लीजिए, क्षार या भस्म, क्षार या भस्म, क्षार या भस्म या एल्कलाइन मटेरियल सबस्टेंस, क्षार या भस्म किसे कहोगे आप? क्षार किसे कहेंगे और भस्म किसे कहेंगे? देखो अम्ल का जस्ट उल्टा होता है हमारा क्षार। जैसे अम्ल कौन सा आयन देता है? H plus ion देता है। अम्ल क्या देने की क्षमता रखता है? प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है। अम्ल स्वाद में कैसा होता है? खट्टा होता है। अम्ल नीले लिटमस पेपर को किसमें बदल देता है? लाल में बदल देता है। अम्ल का पीएच मान किससे होता है? सात से कम कम होता है। इसका उल्टा कर दीजिए आप, इसका उल्टा कर दीजिए आप कि अम्ल H plus ion देते हैं तो भैया क्षार OH माइनस देंगे। OH माइनस आयन को हाइड्रोक्सिल आयन के नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं हम इसे? Hydroxyl ion. तो आप OH माइनस आयन कह दीजिए या हाइड्रोक्सिल आयन कह दीजिए। तो अम्ल H plus ion अर्थात हाइड्रोजन आयन देते हैं, जबकि क्षार OH माइनस आयन अर्थात हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं।
क्लियर है? चलिए, अम्ल प्रोटॉन देने की क्षमता रखते हैं तो ये प्रोटॉन लेने की क्षमता रखेंगे, ठीक है। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं तो क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं। अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है तो क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देगा। अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है तो क्षार का पीएच मान सात से क्या होगा? ज्यादा होगा। आ गया समझ में? उल्टा हो गया। अम्ल H प्लस आयन देते हैं जबकि क्षार OH माइनस आयन देते हैं, अर्थात हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं। अम्ल प्रोटॉन देने की क्षमता रखते हैं, क्षार प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं। अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल में बदल देते हैं जबकि क्षार लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं। अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है जबकि क्षार का पीएच मान क्या होगा? सात से ज्यादा होगा। क्या होगा? क्षार का पीएच मान कितना होगा? क्षार का पीएच मान सात से ज्यादा होगा। क्या होगा भाई? सात से ज्यादा होगा ना? होगा, कोई दिक्कत है? ये तो आपको पूरा डिटेल में बताया था पिछली क्लास में जब हमने पीएच स्केल पे चर्चा की, और आगे भी आने वाला है उस पर जब हम चर्चा करेंगे और समझ में आ जाएगा। तो क्लियर हो गया इससे? तो अगर आपसे पूछे कि भाई क्षार क्या होते हैं, भस्म क्या होते हैं, तो क्षार वे यौगिक होते हैं जो जल में विलयन में OH माइनस आयन देते हों, जो प्रोटॉन देने लेने की क्षमता रखते हों, जो स्वाद में कड़वे होते हों और वह लाल लिटमस पेपर को नीला कर दें, वो क्षार होते हैं। क्षार के जलीय विलयन का या क्षार के विलयन का पीएच मान हमेशा सात से ज्यादा होता है, सात से लेकर के चौदह के बीच में। ठीक है, क्लियर? आगे बढ़े, समझ में आ गया ना? आगे चले, ओके। तो क्षार ऐसा यौगिक जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन, आगे ना देखो, हाइड्रोक्सिल आयन का मतलब OH माइनस आयन, ऐसा यौगिक जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन देता हो क्या कहलाता है? क्षार या भस्म कहलाता है। ऐसा जलीय विलयन, ऐसा यौगिक जो किसी जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन देने की क्षमता रखता हो, हाइड्रोक्सिल आयन देने की क्षमता रखता हो, तो वो आपका क्या कहलाता है? क्षार कहलाता है, क्षार कहलाता है। जबकि जो H प्लस आयन देता हो वो क्या कहलाता है आपका? अम्ल कहलाता है। ठीक है, जो क्षार जल में विलय हो जाते हैं, जो क्षार जल में विलय हो जाते हैं अर्थात घुल जाते हैं, जो क्षार जल में विलय हो जाते हैं अर्थात घुल जाते हैं, उन्हें क्षारक कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? क्षारक कहते हैं। तो ऐसे क्षार, ऐसे भस्म जो जल में विलय हो जाते हैं, जल में घुल जाते हैं, उन्हें क्षारक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है भाई? उन्हें हम क्षारक के नाम से जानते हैं।
समझ में आया? क्षार OH माइनस आयन अर्थात हाइड्रोक्सिल आयन देने की क्षमता रखते हैं और जो क्षार जल में घुल जाते हैं उन्हें हम क्षारक के नाम से जानते हैं, क्षारक कहते हैं। और क्या बात आती है क्षार के बारे में? क्षार अम्ल से प्रतिक्रिया करके लवण, ये लावण गलत टाइप हो गया है, इसकी जगह होगा लवण। क्षार अम्ल के साथ में क्रिया करके लवण व जल देता। बहुत अच्छा, बहुत अच्छी लाइन है ये, इंपॉर्टेंट लाइन है एग्जाम की दृष्टि से। क्षार जब भी अम्ल और क्षार की क्रिया करवाई जाएगी, जब भी अम्ल और क्षार की क्रिया करवाई जाएगी तो हमें लवण और जल प्राप्त होगा, लवण और जल प्राप्त होगा। तो क्षार अम्ल के साथ में क्रिया करके लवण और जल देते हैं और इसमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता पाई जाती है। देखो आगे ना वही बात कि अम्ल H प्लस आयन देते हैं तो क्षार OH माइनस आयन देंगे, अम्ल प्रोटॉन देने की क्षमता रखते हैं तो क्षार प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं, क्षार प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं। और जब भी क्षार के साथ में अम्ल की क्रिया करवाएंगे तो उससे जब अम्ल और क्षार की आपस में क्रिया होती है तो हमारा लवण प्लस जल का क्या होता है, निर्माण होता है। एग्जाम्पल लें कैसे होता है निर्माण। जैसे हमने लिया HCl, क्या लिया HCl, hydrochloric अम्ल, सबसे प्रबल अम्ल होता है। उसमें हमने क्षार मिलाया सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, NaOH, ये HCl तो है आपका अम्ल, ये क्या है, अम्ल है, और NaOH क्या है, क्षार, जिसे हम सोडियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। ये कास्टिक सोडा होता है, कास्टिक सोडा में पाया जाता है। कास्टिक सोडा अर्थात साबुन का रासायनिक सूत्र है NaOH, उसका रासायनिक नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जो क्या होता है, एक क्षार होता है। और HCl hydrochloric अम्ल, ये एक अम्ल है जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट acid कहा जाता है, सबसे प्रबल अम्ल कहा जाता है, जिसका पीएच मान एक से कम होता है, एक या एक से कम होता है। अब इसमें भी फिर वो बात आती है तनु या सांद्र, है ना, वो आगे हम चर्चा करेंगे, तनु HCl, सांद्र HCl, dilute और कॉन्सेंट्रेटेड HCl। तो जब अम्ल की क्रिया आप करवाएंगे क्षार के साथ में, अर्थात HCl की क्रिया हमने NaOH के साथ में करवाई, तो हमें क्या प्राप्त होना चाहिए, लवण मतलब salt और जल। लीजिए, तो ये जो सोडियम होगा Na, ये प्लस होता है, एक तो वैसे भी ये विद्युत धनी तत्व होता है, और ये क्लोरीन एक विद्युत ऋणी तत्व है, इसके साथ में क्रिया करेगा।
तो हमें प्राप्त होगा NaCl, सोडियम क्लोराइड। एक तो प्राप्त हो गया NaCl, और देखो क्या प्राप्त बचा, क्या HOH। HOH को आप क्या लिख सकते हैं? H2O, H2O। तो NaCl क्या होता है भैया? खाने के नमक का रासायनिक सूत्र होता है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है, जिसका रासायनिक नाम होता है सोडियम क्लोराइड। हमारे घरेलू नमक का यही सूत्र होता है NaCl। तो NaCl सोडियम क्लोराइड क्या है? salt है, लवण है। तो ये हमें जो प्राप्त हुआ है वो क्या प्राप्त हुआ है? लवण। और H2O क्या होता है? जल होता है। आ गया समझ में? तो जब आप अम्ल की क्रिया क्षार के साथ में करवाएंगे, अम्ल की क्रिया, इस अम्ल की क्रिया किसके साथ करवाओगे? क्षार के साथ करवाओगे, तो हमें प्राप्त होगा लवण, salt, NaCl और जल का। ये फिक्स है। जब भी अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करेंगे तो उनसे हमें लवण और जल का निर्माण होगा, उनसे लवण और जल प्राप्त होंगे। ठीक है भाई, आगे समझ में? ये ये याद रख लेना, और ये खासकर ये एग्जाम्पल आप जरूर याद रख लेना, क्योंकि ये आता रहता है एग्जाम में, तो ये इंपॉर्टेंट है ये लाइन। जब अम्ल और क्षार की क्रिया करवाई जाती है तो फलस्वरूप केवल लवण बनता है, केवल जल बनता है, लवण व जल दोनों बनते हैं, या अम्ल क्षार और लवण तीनों ही बनते हैं। तो आपका आंसर होगा लवण व जल दोनों बनते हैं। तो अम्ल और क्षार की क्रिया करवाने पर लवण और जल का क्या होता है? निर्माण होता है। ठीक है, तो क्या होगा? निर्माण होगा। किसका? किसका निर्माण होगा? किसका निर्माण होगा? लवण और जल का। लवण और जल का क्या होगा? निर्माण होगा। किससे होगा? जब आप अम्ल और क्षार की क्रिया करवाएंगे। जब आप अम्ल के साथ में क्षार क्रिया करेगा तो हमें क्या प्राप्त होगा? लवण और जल प्राप्त होगा। ये किसका गुण है? क्षार का। ठीक है, क्षार क्या करता है? जो लाल लिटमस पेपर, देखो आ गई वही बात, अम्ल कौन से लिटमस पेपर को किस में बदल देता है, कौन से रंग के लिटमस पेपर को किस रंग के लिटमस पेपर में बदल देता है। तो अम्ल के विलयन में जब आप किसी विलयन में आप नीला लिटमस पेपर, नीले रंग का लिटमस पेपर उसमें डुबोएंगे तो वो किस में बदल जाएगा? लाल रंग में। तो जब नीला लिटमस पेपर लाल रंग में परिवर्तित हो जाए तो वह विलयन कैसा होगा? अम्ल होगा। और इसका उल्टा, जब लाल लिटमस पत्र नीले लिटमस रंग में बदल जाए तो वो क्या होगा? आपका क्षार होगा। और अम्ल स्वाद में कैसे होते थे? खट्टे। तो क्षार स्वाद में कैसे होंगे? कड़वे। तो वही तो बात आ गई देखो कि क्षार लाल लिटमस को नीला कर देता है। जो आपका लाल लिटमस पेपर है उस लाल लिटमस पेपर को आप किसी विलयन में डाल रहे हैं और उस विलयन में डालने पर अगर वो लाल लिटमस पेपर, अगर वो लाल लिटमस पेपर नीला हो गया है, ब्लू कलर का हो गया है, तो वो क्या होगा? हमारा क्षारीय है। वो विलयन कैसा होगा? क्षारीय। अर्थात वो क्या है? क्षार है, भस्म है। क्या है वो?
क्षार या भस्म है। आया ना समझ में? क्षार या भस्म है। और क्षार स्वाद में कैसे होते हैं? कड़वे होते हैं। क्षार स्वाद में कैसा होगा? कड़वा होगा। और क्षार लाल लिटमस को कैसा कर देगा? नीला कर देगा। आगे नहीं देखो क्षार के बारे में बातें हैं। क्षार अम्ल के साथ मिश्रण पर वह विलयन को कम क्षारीय कर, अर्थात जब देखो वही बात है, जब हम अम्ल में मिलाएंगे क्षार तो उसकी अम्लीयता कम हो जाएगी, और अगर हम क्षार में मिला दें अम्ल, कि कोई जो क्षार है उस क्षारीय विलयन में आपने कुछ बूंद कुछ मात्रा में आपने उसमें अम्ल मिला दिया तो उस विलयन की क्षारीयता कम हो जाएगी, अर्थात वो कम क्षारीय हो जाएगा। और अम्ल के बारे में क्या था कि किसी अम्लीय विलयन में थोड़ा सा आप क्षार डाल देंगे तो उसकी अम्लीयता कम हो जाएगी, एसिडिटी कम हो जाएगी। तो वही चीज यहां क्षारीयता, जैसे मृदा होती है ना, मृदा में क्षारीयता अम्लीयता होती है, उसको दूर करने के लिए हम अलग अलग तरीके की चीजों का प्रयोग करते हैं, फर्टिलाइजर्स, कुछ केमिकल्स वगैरह इनका प्रयोग करते हैं। तो जब क्षार में हम थोड़ी बहुत मात्रा में क्या मिला देंगे, अम्ल मिला देंगे, तो उसकी क्षारीयता कम हो जाएगी, अर्थात तो कैसा बन जाएगा, कम क्षारीय। तो अम्ल क्षार में अम्ल मिलाने पर, क्षार के साथ अम्ल मिश्रण करने पर उस विलयन की क्षारीयता कम हो जाती है, अर्थात वो कम क्षारीय बन जाता है। ठीक है भाई, आया समझ में? देखो आपको यह फायदा क्या है, हमारा जो पढ़ाने का तरीका है वो थोड़ा अलग है। अलग इसलिए कि एक तो हम जो चीज़ें आपको यहाँ लिखवाएंगे, जो आपको देखने की मिलेगी, वो होगा notes, as a class notes, किताब फॉर्मेट नहीं, बुक्स फॉर्मेट में तो काफ़ी चीज़ें फालतू की लाइन होती हैं जिनका एग्जाम की से कोई लेना देना नहीं होता। तो हमें ग्रंथ से मतलब नहीं है, हमें नोट्स से मतलब है। पॉइंट टू पॉइंट ऐसे नोट्स हों जिनको हम पढ़ सकें, समझ सकें, बना सकें और जो एग्जाम में आने लायक हो। तो यहाँ बोर्ड पर, इस डिजिटल बोर्ड पर जो भी लाइन आपको यहाँ दिखाई देगी, उस हर लाइन से एग्जाम में प्रश्न बन चुके हैं और आगे आने वाले एग्जाम में भी प्रश्न इन्हीं लाइनों में से बनेंगे। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको यहाँ जो बोर्ड पे जो लाइनें दिखेंगी, इसलिए हमने क्या किया है कि लिखने के दौरान कई बार राइटिंग खराब होती है, कई बार वो कलर धुंधला होता है, दिखता नहीं है, सेम कलर होते हैं। तो फिर जो चीज़ हम आपको लिखवाने वाले थे, है ना, उसको यहाँ आपको एज ए प्रिंटेड फॉर्मेट में, एनिमेटेड फॉर्मेट में दे दिया। तो जब आप पढ़ेंगे तो चीज़ें आपको अच्छे ढंग से कलरफुल दिखें, जिनको आप समझ पाएँ। बाद में आप वीडियो से, वीडियो क्लास से अगर आप नोट्स लिखना चाहें या उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप उसको एज ए नोट्स के तौर पर सुरक्षित रखना चाहें तो वो आपके लिए आसानदायक हो और वो आपका फिर अच्छे ढंग से आपको वो चीज़ वेल सेटल्ड तरीके से आपको मिले। तो हमारी कोशिश रहती है कि आपको अधिक से अधिक नई नई इनोवेशन टेक्नोलॉजी के साथ में आपको पढ़ाया जाए। जैसा कि आप देखते रहते हैं अक्सर जो एनिमेशन टेक्निक होती है उनसे हम कई टॉपिक्स को एनिमेशन टेक्निक से आपको समझाने की कोशिश करते हैं रियलिटी में, है ना। जो चीज़ें आप सिर्फ एक बोर्ड पे डायग्राम बनाओगे, मान लीजिए हार्ट का एक बोर्ड पे हम डायग्राम ही बनाएंगे और एक मैं आपके सामने रियल एनिमेटेड तरीके से पूरा हार्ट है वो वर्किंग करता हुआ, उसकी पूरा रियल हार्ट का अंदर से बाहर पूरा वाल्व कैसे काम कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें, या किसी भी इलेक्ट्रॉन में, किसी भी एटम्स में इलेक्ट्रॉन कैसे चक्कर काटते हैं, कैसे प्रोटॉन न्यूट्रॉन वहाँ उसके अंदर बाउंडेड होते हैं, कैसे वो काम करता है, कैसे इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है, ये अगर आपको रियलिटी में देखने को मिल जाए तो वो चीज़ जो विजुअलाइजेशन टेक्निक होती है उससे आपको समझने में काफ़ी आसानी होती है और चीज़ परमानेंट याद रहती है। तो क्षार या भस्म सिंपल है, जस्ट अम्ल का उल्टा। अच्छा, क्षार का पीएच मान कितना होगा? क्षार का पीएच मान सात से ज्यादा होगा, ग्रेटर देन सेवन। कितना होगा मैक्सिमम? चौदह। चौदह से ज्यादा किसी भी पदार्थ का पीएच मान जीरो से कम और चौदह से ज्यादा नहीं हो सकता। एवरी सब्सटेंस, जितने भी पदार्थ हैं उनका पीएच मान जीरो से चौदह के बीच में ही होगा, इससे ज्यादा पीएच मान उनका नहीं हो सकता, इससे ज्यादा पीएच मान उनका नहीं हो सकता। तो क्लियर है, क्षार आ गया समझ में, क्षार आ गया ना भाई समझ में। क्षार कैसा आयन देगा? OH माइनस आयन, और OH माइनस आयन को क्या कहते हैं हम? हाइड्रोक्सिल आयन के नाम से जानते हैं। जो क्षार जल में घुल जाते हैं, विलय हो जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? क्षारक कहते हैं। क्षार अम्ल के साथ क्रिया करके क्या बनाएगा? लवण और जल बनाएगा। क्षार नीले लिटमस, लाल लिटमस पेपर को कैसा कर देता है? नीला कर देता है। क्षार प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है या ग्रहण करने की क्षमता? तो क्षार प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता रखता है। और जब आप क्षार में थोड़ा सा मात्रा में आप अम्ल मिला देंगे तो उसकी क्षारीयता बढ़ जाएगी या घट जाएगी? तो क्षारीयता घट जाएगी, अर्थात वो कैसा हो जाएगा? कम क्षारीय हो जाएगा, उसकी जो क्षारकता है वो घट जाएगी। क्लियर है? यही बातें तो एग्जाम में पूछी जाती है क्षार के बारे में। हाँ, अब प्रश्न जो और बनेंगे क्षार से, वो बनेंगे क्षार के उपयोग। दैनिक जीवन में कौन कौन से क्षार पदार्थ होते हैं जिनका उपयोग किया जाता है। तो कुछ ऐसे पदार्थ हैं हमारे दैनिक जीवन में काम में आने वाले क्षार के, जिनका उपयोग हम करते हैं। आइए चर्चा करते हैं वो कौन कौन से क्षार पदार्थ हैं जिनका उपयोग हम हमारे दैनिक जीवन में करते हैं। जैसे क्षार के उपयोग, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH2 का होल ट्वाइस। देखो जैसे CaO, तो जब O अकेला O सिंगल है तो इसे बोलते हैं ऑक्साइड, सिर्फ क्या बोलेंगे? ऑक्साइड। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड, CO का पूरा नाम क्या है? Calcium oxide. O2 लग जाए, जैसे CO2, तो CO2 O2 लग गया तो ये क्या हो गया आपका? डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड है ना। ऐसे ही ये है आपका CaOH, है ना, CaOH।
का होल ट्वाइस, तो OH का होल ट्वाइस जो हो गया ये हमारा कहलाएगा हाइड्रोक्साइड। ठीक है, chemistry में जब हम पढ़ेंगे तत्वों के बारे में, कैसे उनको लिखते हैं, तत्वों का प्रतीक कैसे बनाते हैं, उनके बारे में वहां हम थोड़ा और डिटेल में समझेंगे। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसका रासायनिक सूत्र है CaOH का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसका रासायनिक सूत्र है CaOH का होल ट्वाइस। नाम याद रखना, साथ में सूत्र याद रखना इंपॉर्टेंट है, ये चीज याद होना जरूरी है क्योंकि यही आएंगे, या तो नाम पूछ लिया जाएगा या सूत्र पूछ लिया जाएगा। आपसे दे देंगे कि भाई अम्लता दूर करने के लिए, मिट्टी की अम्लता दूर करने के लिए किस क्षार का प्रयोग किया जाता है। अब वो तो ऑप्शन में या तो आपको उसका रासायनिक नाम देगा कि भाई कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, या फिर वो रासायनिक सूत्र देगा, इनमें से आपको पहचानना है। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड अर्थात CaOH का होल ट्वाइस, ये जो होता है ये एक क्षार होता है। इसका जो उपयोग होता है वो घरों में चूना पोतने में, चूना पोतने में, तो मतलब आपकी जो चूना सफेदी करते हैं ना, सफेदी, उस सफेदी में ये होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। एक्चुअली बनता कैसे है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? जो आपका कैल्शियम ऑक्साइड होता है ना CaO, इसकी जब जल के साथ में क्रिया करवाई जाती है H2O के साथ में, तब बनता है ये कैल्शियम ऑक्साइड है, चूना पत्थर। उसको जब हम पानी में घोलेंगे, तो जब घरों में हम सफेदी करते हैं तो हमें एक चूना पत्थर मिलता है, लाइमस्टोन, उसको हम पानी में डालते हैं और उससे हम सफेदी का घोल तैयार करते हैं, तो वो CaO होता है, कैल्शियम ऑक्साइड होता है, बिना बुझा हुआ चूना। उसमें हम पानी डाल देते हैं तो उसमें से गैस निकलती है, गरम गरम भाप निकलती है, और कुछ देर बाद में वो ठंडा हो जाता है, उसे हम बुझा हुआ चूना कहते हैं, बुझ गया है ना। तो इस कैल्शियम ऑक्साइड की क्रिया जब जल के साथ में करवाई जाएगी तो हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है। लीजिए CaH2 कितने, दो, और ऑक्सीजन भी कितने, एक ही एक दो, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे CaOH का होल ट्वाइस। OH का होल ट्वाइस का मतलब O भी दो है और H भी दो है, तो देखो H हाइड्रोजन भी दो है और O भी एक ही एक ही दो है और कैल्शियम अकेला है। तो जब कैल्शियम ऑक्साइड की क्रिया आप जल के साथ करवाएंगे तो हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होगा, जिसका उपयोग हम घरों में चूना पोतने में करते हैं, चूने की पुताई करने में किया जाता है। दूसरा, प्लास्टर बनाने में, जो हड्डियों पर जो प्लास्टर बनता है ना आपका, पीओपी अलग है, हड्डियों पर जो प्लास्टर चढ़ता है उस प्लास्टर को बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। मिट्टी की अम्लता दूर करने में, जो आपकी मिट्टी अम्ल प्रकार की होती है ना, एसिडिक, ज्यादा अम्लीय मिट्टी होती है, जैसा अक्सर वो आपके जो उद्योग इंडस्ट्रीज होती हैं उस इंडस्ट्रीज के आसपास का जो इलाके होते हैं, खेत होती हैं, वहाँ की मिट्टी अम्लीय हो जाती है क्योंकि उनसे बहुत ज़्यादा अपशिष्ट, अम्लीय अपशिष्ट निकलते हैं, केमिकल्स निकलते हैं। केमिकल्स का नाम जहाँ जाए मतलब वो ज़्यादातर क्या है, acid है, तो ये निकलते हैं, तो उनकी मिट्टी की अम्लता को दूर करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर के तौर पर, ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है।
जिससे हम बोलते हैं विरंजक चूर्ण, ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। ब्लीच करने में, है ना, ब्लीचिंग करने में, विरंजन में, आगे पढ़ेंगे विरंजन क्या होता है प्रक्रिया। तो ब्लीचिंग पाउडर बनाने में इसको उपयोग किया जाता है। जल को मृदु बनाने में, जो आपका कठोर जल होता है उसको सॉफ्ट वाटर में बदलने का काम भी यही करता है। कौन? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नामक क्षार। पहला हो गया। तो एक क्षार हो गया हमारे जिसका दैनिक जीवन में उपयोग होता है, calcium hydroxide. Calcium hydroxide COH का होल ट्वाइस, ये इसका रासायनिक सूत्र। इसका उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं हम? घरों में चूना पोतने में, प्लास्टर बनाने में, मिट्टी की अम्लता दूर करने में, ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण बनाने में और जल को मृदु बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। क्लियर है? चलिए उसके बाद caustic soda, caustic soda, caustic soda, caustic soda जिससे हमारा बनता है साबुन, कपड़ा धोने का। अब साबुन भी कौन सा? कपड़ा धोने वाला साबुन है ना, याद रखना, कपड़े धोने का साबुन, नहाने वाला साबुन नहीं। कास्टिक सोडा जिसका रासायनिक सूत्र होता है NaOH और इसका रासायनिक नाम होता है sodium hydroxide, sodium hydroxide, sodium hydroxide, NaOH, sodium hydroxide. Caustic soda जिसका कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड या सॉरी NaOH और रासायनिक नाम होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। साबुन बनाने का जो सोडा होता है, तो कपड़े धोने के साबुन बनाने वाला जो कास्टिक सोडा होता है उसका सूत्र क्या होता है? NaOH। प्रश्न ऐसे पूछा जाएगा, कपड़ा धोने वाले साबुन का रासायनिक सूत्र क्या है? कपड़ा धोने वाले साबुन का जो आपका क्षार होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? NaOH। कपड़ा धोने का जो साबुन होता है जो कि कास्टिक सोडा से बनता है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? NaOH। इससे कास्टिक सोडा अर्थात NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग साबुन बनाने में, किसमें बनाने में? साबुन बनाने में, पेट्रोलियम को साफ करने में, पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में इसमें किया जाता है, कपड़ा और कागज उद्योग में किया जाता है। अब देखो साबुन में और कभी पेट्रोल में और नए कपड़े में और नए कागज में अर्थात नए कॉपी किताब में, साबुन में, नए कपड़े में आप ये सूंघ करके देखना, उनकी जो स्मेल होगी वो बिल्कुल साबुन के जैसी होगी। कभी आपने नया कपड़ा सूंघ के देखा होगा या नया आपने कोई रजिस्टर या कॉपी किताब सूंघ के देखी होगी और साबुन सूंघ के देखा होगा, इन तीनों में जो स्मेल होती है वो एक जैसी आती है, गंध एक जैसी आती है, तो इनमें किया जाता है। तो कास्टिक सोडा जिसका रासायनिक सूत्र होता है NaOH और रासायनिक नाम होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है, साथ ही साथ पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में किया जाता है और कपड़ा और कागज उद्योग में भी इसका उपयोग किया जाता है। दूसरा हमारा क्षार हो गया, हो गया। ऐसे ही आते ना प्रश्न, देखो मैंने आपको पॉइंट टू पॉइंट्स लिखवाए, ऐसे ही आते ना नोट्स के तौर पर आपको यहाँ चीजें बन रही हैं, एज ए नोट्स बन रहे हैं और इन्हीं चीजों लाइनों से प्रश्न आते हैं और ऐसे के ऐसे ही प्रश्न आते हैं।
तो कास्टिक सोडा का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है, पेट्रोल के शुद्धिकरण में किया जाता है, कपड़ा और कागज उद्योग में भी किया जाता है। कपड़ा और कागज उद्योग में भी इसका उपयोग किया जाता है। दो क्षार हो गए हमारे जिनका दैनिक जीवन में उपयोग था। तीसरा क्षार ले लीजिए, तीसरा क्षार आ रहा है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। बहुत इंपॉर्टेंट है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, क्योंकि इसका नाम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होने की वजह से इंपॉर्टेंट है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये प्रश्न आता है एग्जाम में, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किससे बनाया जाता है या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का उपयोग कहां किया जाता है? इनो फ्रूट salt बनाने में, अर्थात पेट की अम्लता दूर करने में। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, तो इसका अगर सूत्र बनाया तो मैग्नीशियम क्या क्या बनेगा? Mg, और हाइड्रोक्साइड का क्या बनेगा? OH का होल ट्वाइस। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से जाना जाता है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया अर्थात मैग्नीशिया का दूध या दूध या रंग का मैग्नीशिया, इसका जो उपयोग होता है वो किया जाता है पेट की अम्लता दूर करने में। पेट की एसिडिटी अर्थात इनो फ्रूट salt, जो पेट की अम्लता दूर करने वाले होते हैं, उन इनो फ्रूट salt को बनाने में मिल्क ऑफ मैग्नीशिया अर्थात मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, नाम की वजह से इंपॉर्टेंट है, ये इसके काम की वजह से तो है ही, लेकिन काम से ज्यादा चर्चित है ये अपने नाम की वजह से। अपने नाम की वजह से, काम से भी ज्यादा चर्चित है ये अपने नाम की वजह से, अपने नाम की वजह से ये बहुत ज्यादा चर्चाओं में है। कौन? Milk of magnesia. Milk of magnesia किसका नाम है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का। क्या सूत्र होता है इसका, रासायनिक सूत्र क्या होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का? MgOH का होल ट्वाइस, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। क्या काम में आता है? पेट की अम्लीयता दूर करने में, एसिडिटी को भगाने में। प्रश्न आया जब पेट में अम्लीयता बढ़ जाती है तो उसको दूर करने का काम कौन करता है? Milk of magnesia. कौन करेगा भाई? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है इसकी पेट की अम्लता को दूर करने का काम करता है। क्लियर है? समझ में आ रहा है? बेहतरीन तरीके से समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़े। चौथा क्षार ammonium hydroxide. Ammonium hydroxide, ammonium hydroxide तो आपका ये हो गया NH4OH, ammonium hydroxide. देखो NH4 क्या हो गया? अमोनिया, और OH क्या हो गया आपका? हाइड्रोक्साइड, है ना। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड, इसका उपयोग बालों को रंगने में प्रयुक्त होता है। मतलब आपके जो बालों के हेयर कलर और हेयर डाई, डाई और जो कलर बनते हैं ना, रंग, हेयर कलर और हेयर जो डाई होती है वो इसी से ही बनते हैं, अमोनियम हाइड्रोक्साइड से। और आजकल तो जब अमोनिया की मात्रा ज़्यादा होती है तो वो उतना ही गहरा कलर होता है, लेकिन ये नुकसानदायक होता है। तो आजकल एक नया ट्रेंड चला भाई अमोनिया फ्री, कि ये अमोनिया फ्री डाई है, अमोनिया फ्री हेयर कलर है। जैसे वो आपके आते रहते हैं गार्नियर के, लॉरियल पेरिस वगैरह, गोदरेज के, है ना, कलर मैट के, स्ट्रिक्स वगैरह, सुपर वॉशमोल थर्टी तेल आता है बाल काला करने वाला, है ना, केस किंग, केस कांति, पता नहीं क्या क्या, भृंगराज तेल आते हैं बाल काले करने वाले।
उस पर वार्निंग, और देखो विज्ञापन का कितना अच्छा वो एक साइकोलॉजिकल कंट्रोलिंग पे ध्यान देते हो, साइकोलॉजिकल इफेक्ट पे ध्यान देते हैं। वो जब भी तेल होगा, जैसे एक आता था शायद केस किंग, केस किंग तेल आता है या कोई और आता है, उस पर लाइन लिखते हैं कि बेटा जो ग्राहक है वो नहीं भी खरीदे, विश्वास नहीं करे तो भी विश्वास करे कि भाई सात दिनों में बाल काला होने की गारंटी, सात दिनों में बाल काला करे, आपके बाल झड़ने से रोके। और उस पर नोट नोट डाल के रखेंगे, कृपया तेल लगाते समय दस्तानों का इस्तेमाल करें या हाथों से तेल लगाने के तुरंत बाद हाथों को साबुन से धोएं, क्योंकि हाथों पर भी बाल उगने की संभावनाएं रहती हैं, हथेलियों पे बाल उग सकते हैं। भैया विज्ञान फेल कर दी उन्होंने। हथेली पे बाल देखें किसी मनुष्य के आपने, जब वहां बालों से संबंधित जो कोशिकाएं होती हैं वो ही नहीं है, जड़ें ही नहीं है बालों की, तो कहां से हो जाए? किसी किसी में अपवाद स्वरूप होती है, अगर होती तो फिर मनुष्य में उगते ना बाल। तो वो अरे यार हाथ में भी बाल उग जाएंगे तो फिर सिर में तो उगने ही है। और जो जो चीज हाथ में बाल उगा सकती है, मतलब बंजर जमीन में जहां चीज जो चीज, फसल जिस जगह पे पैदा नहीं होती वो फसल, वो बीज उस जगह पर भी पैदा हो जाए तो सोचो सही जगह पर तो कितना खतरनाक बीज पैदा होगा, उससे फसल कितनी ज़्यादा मात्रा में आपको प्राप्त होगी, होगी ना। तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट तो ऐसा नहीं है। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो है इसका जो उपयोग होता है वो आपके बालों को रंगने में, अर्थात हेयर कलर और हेयर डाई में इसका उपयोग किया जाता है। किसका? अमोनियम हाइड्रोक्साइड का। क्या सूत्र होगा? NH4OH। क्या सूत्र होगा? NH4OH। एक और लीजिए आप, कैल्शियम ऑक्साइड। देखो आ गई वही बात, कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है इसका उपयोग विरंजक चूर्ण बनाने में, विरंजक चूर्ण, कैल्शियम ऑक्साइड का उपयोग विरंजक चूर्ण और गारे के निर्माण में किया जाता है। कैल्शियम ऑक्साइड का गारा का मतलब, जैसे आजकल तो हम सीमेंट, डायरेक्ट सीमेंट की बजरी के साथ में मिलाया, मिक्स किया और उससे हम चिनाई का काम कर रहे हैं, है ना, मैसोनरी का काम कर रहे हैं। लेकिन पहले के जो पुराने मकान बनते थे वो सीमेंट से नहीं बनते थे, सीमेंट बजरी से वो बनता था गारा। गारा बनता था एक गरट में। होता क्या था, एक नाली होती थी, वृत्ताकार नाली, बीच में एक एक्सल होता था, एक बड़ा लीवर होता था, डंडा होता था काफ़ी मोटा लकड़ी का, उसके बैल को बांधा जाता था, बैल चारों तरफ घूमता था और उस डंडे में बीच में लगा रहता था पत्थर का बहुत बड़ा भारी मोटा पहिया। वो पत्थर का पहिया उस वृत्ताकार नाली में चलता, उस नाली में क्या डालते, उस नाली में डालते थे, हमने देखा है, अपनी आंखों से देखा है उस जमाने में ना, तो उसमें डालते थे कंकर, बजरी में निकलने वाले कंकर, बजरी, पानी और जो आपका चूना पत्थर आता था ना, ये वाला, ये चूना पत्थर, ये डालते थे।
वो डालने के बाद उसमें पानी डाल दिया। अब वो उसके ऊपर वो पत्थर का पत्थर का बहुत मोटा और बड़ा भारी पहिया जब उसके ऊपर चलता था रोलर की तरह, तो वो पिस जाता था, बिल्कुल पेस्ट बन जाता था। और पेस्ट बन जाता था उसको बोलते थे गारा। उस गारे से होती थी मकान की चिनाई, पत्थर की चिनाई या फिर प्लास्टर होता था। वो इतना मजबूत होता है जो आजकल का सीमेंट नहीं है। उस गारे से बनी हुई दीवार में आप कभी कील ठोक के देखो, आसानी से कील नहीं ठोक सकते आप उसमें, जबकि सीमेंट की दीवार में आप आसानी से कील ठोक सकते हो, ईंट वाली दीवार में, सीमेंट वाली दीवार में। तो वो पहले के ज़माने में जो गारे से जो मकानों का निर्माण करते थे, जो भी निर्माण कार्य करते थे, वो गारा जो बनता था वो इसी से ही बनता है, कैल्शियम ऑक्साइड से। तो कैल्शियम ऑक्साइड का जो उपयोग होता है विरंजक चूर्ण में, ये नाम से इंपॉर्टेंट है भैया, विरंजक चूर्ण आता रहता है एग्जाम में। विरंजक चूर्ण का निर्माण किससे किया जाता है? विरंजक चूर्ण बनाने में किस क्षार का प्रयोग किया जाता है? कैल्शियम ऑक्साइड का। गारे के निर्माण में किस क्षार का उपयोग किया जाता है? कैल्शियम ऑक्साइड का। क्लियर है? तो ये आपके कुछ पांच छह आपके क्षार थे जिनका उपयोग हमारे दैनिक जीवन में किया जाता है, जिनको आपने समझा, अच्छे तरीके से समझा, समझने में और समझाने में कोई दिक्कत नहीं थी। ठीक है भाई, तो ये थे हमारे क्षार जो हमारे, जिनका उपयोग हमारे दैनिक जीवन में होता था। अम्ल पढ़ लिए हमने, क्षार पढ़ लिए, अम्लों का उपयोग हमने देख लिए कहाँ कहाँ होते हैं, क्षार के उपयोग हमने देख लिए कहाँ कहाँ होते हैं। इसके बाद में हमारे आएंगे लवण। अम्ल पढ़ लिया, क्षार पढ़ लिया, अब हम पढ़ने वाले हैं लवण के बारे में। और जैसा कि आप सब जानते हैं, लवण क्या, जब अम्ल और क्षार की क्रिया करवाई जाती है तो किसका निर्माण होता है? लवण का निर्माण होता है। किसका होता है? लवण का निर्माण होता है। ठीक है भाई, तो लवण जो हम पढ़ेंगे, जैसे हम salt कहते हैं, तो कुछ ऐसे दैनिक जीवन में काम आने वाले लवण भी हैं जिनके बारे में पढ़ा जाएगा। कुछ ऐसे आपके जैसे बेकिंग पाउडर, धोवन सोडा का नाम सुना होगा आपने, वॉशिंग पाउडर, उसका नाम पूछा जाता है अक्सर, इनके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे धोवन सोडा, वॉशिंग पाउडर जो होता है, या कपड़ा धोने का सोडा, डिटर्जेंट होता है ना, डिटर्जेंट, साबुन तो बनता है आपका इससे, कास्टिक सोडा से, इससे बनता है साबुन, तो कपड़ा धोने की जो टिकिया होती है साबुन। लेकिन कपड़ा धोने का जो सर्फ आती है, सर्फ तो एक्चुअल में कंपनी के ब्रांड का नाम है, सही नाम होता है उसका डिटर्जेंट, है ना। तो वॉशिंग पाउडर, डिटर्जेंट पाउडर, वो जो बनाने में उपयोग किया जाता है उसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई डिटर्जेंट बनाने में या धोवन सोडा बनाने में जिसका उपयोग किया जाता है उसका रासायनिक नाम क्या होता है और उसका सूत्र भी पूछा जाता है। फिर हमारा खाने का सोडा, मीठा सोडा या जिसे हम बेकिंग पाउडर के नाम से जानते हैं, उसका रासायनिक नाम और उसका सूत्र इंपॉर्टेंट है। ये चर्चा करेंगे हम अगली क्लास में। अगली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं लवण के बारे में। तो अम्ल पढ़ लिया, क्षार पढ़ लिया, अगली क्लास में हम पढ़ेंगे लवण के बारे में। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। आज की क्लास में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।